सो हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का साइंस के एक और नए धमाकेदार प्रैक्टिस सेट पे। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से बता दूं, कोस्ट गार्ड के लिए आज मैथ का लाइव टेस्ट हुआ है जिसमें हजारों बच्चों ने पार्टिसिपेट किया था। तो यदि अभी तक आपने वो लाइव टेस्ट नहीं अटेंड किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उस लाइव टेस्ट वीडियो का लिंक मिल जाएगा। प्लीज़ इस क्लास के बाद जाकर के वो लाइव टेस्ट जरूर लगाइएगा, उससे आपको पता चल सकेगा कि आपकी मैथ की तैयारी कितनी बेहतर हुई है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज के इस धमाकेदार प्रैक्टिस सेट को। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो कुछ भी साइंस में मैं आपको बता रहा हूँ, इस प्रैक्टिस सेट में साइंस के जो प्रैक्टिस सेट लेके आ रहा हूँ, जो कुछ भी करा रहा हूँ, बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। बाकी कोई कुछ भी कह रहा है उस पर आप ध्यान मत दीजिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज के इस प्रैक्टिस सेट को।
तो भाई सबसे पहले तो आप मुझे एक बात बताओ, ये जो 10 मार्च से अनअकैडमी पे मंजिल इंडियन नेवी के नाम से क्रैश कोर्स शुरू हुआ है 2021 बैच के लिए, वो अभी तक आपने ज्वाइन किया है कि नहीं किया है? यदि अभी तक आपने नहीं किया है मतलब क्या कर रहे हो, आपको ज्वाइन करना ही पड़ेगा, ठीक है। आप फटाफट अपने आप को अनअकैडमी पे इनरोल करो और जाकर के प्लस कोर्सेज बाई करके ये क्रैश कोर्स ज्वाइन कर लो। आप देख सकते हो इसमें टॉप एजुकेटर मिलकर के आपके 2021 बैच की तैयारी करा रहे हैं, जिसमें प्रियांक प्रभास सर आपको जीएस और रीजनिंग पढ़ा रहे हैं, अनिश पाठक सर आपको इंग्लिश और मयंक चतुर्वेदी सर को आप जानते ही हैं, वो आपको मैथ पढ़ा रहे हैं, ठीक है। और डेफिनेटली मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ इस जो ये क्रैश कोर्स है कि इस क्रैश कोर्स से आपके जो है इंडियन नेवी की तैयारी, आप चाहे एसएसआर की तैयारी कर रहे हो, एमआर की या फिर डबल ए की, डेफिनेटली बेहतर से बेहतर हो जाने वाली है और आप पहली बार में ही एग्जाम में बेहतर से बेहतर करके दिखाएंगे। सो प्लीज़ जाइए अपने आप को अनअकैडमी पे इनरोल करिए और ये बैच कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। चलिए अगला देखते हैं।
हाँ जी, ध्यान दीजिएगा, अब अगला नोटिस है हमारे Airforce के कैंडिडेट के लिए। तो 8 मार्च से अनअकैडमी पे ये मिशन Airforce नाम का प्रैक्टिस बैच शुरू हुआ है 35 दिन का, ठीक है। तो आपको भी पता है कि आपके एग्जाम में बिल्कुल भी समय नहीं बचा है, तो यदि बेहतर से बेहतर प्रैक्टिस करना चाहते हैं अपने एग्जाम की कम से कम समय में, तो आज ही अपने आपको अनअकैडमी पे इनरोल करो, प्लस कोर्सेज बाय करो और जाकर के फटाफट ये प्रैक्टिस बैच ज्वाइन कर लो, जो पैंतीस दिन का ये प्रैक्टिस बैच शुरू किया गया है। टॉप एजुकेटर इसमें आप देख सकते हैं, रामस्वरूप ज्ञानी सर हैं, मयंक चतुर्वेदी सर हैं, दीक्षा मैम है, अभिषेक सर हैं और सुनील कुमार गुप्ता सर हैं, ठीक है। तो देर बिल्कुल भी नहीं करना है, फटाफट जाइए अनअकैडमी पे प्लस कोर्सेज बाय करके ये प्रैक्टिस बैच ज्वाइन कर लीजिए जो आठ तारीख से शुरू हो चुका है, ठीक है। और अगला है NDA के कैंडिडेट के लिए, ध्यान दीजिएगा, जितने भी आपको NDA के जितने भी कैंडिडेट हैं आपको भी पता है कि आपके एग्जाम में बिल्कुल भी समय नहीं बचा है। तो ये पैंतालीस दिन का क्रैश कोर्स शुरू हुआ है फर्स्ट ऑफ मार्च से, ठीक है। तो फटाफट जाओ अपने आपको अनअकैडमी पे इनरोल करो, प्लस कोर्सेज बाय करो और इस क्रैश कोर्स से अपनी तैयारी शुरू कर दो। कम से कम समय में बेहतर से बेहतर आपको रिजल्ट इस क्रैश कोर्स से मिलने वाला है, जिसमें टॉप एजुकेटर मिलकर के जो है आपके इस क्रैश कोर्स में तैयारी करा रहे हैं। तो फटाफट जाइए, आपको कुछ नहीं करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अनअकैडमी आपका लिंक मिल जाएगा, उसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कीजिए। इंस्टॉल करने के बाद अपने आपको उस पर रजिस्टर करिए। रजिस्ट्रेशन के दौरान आप referral code stand up classes use कर लीजिएगा, क्योंकि इन टॉप एजुकेटर की स्पेशल क्लासेस भी चलती हैं जो बिल्कुल फ्री होती हैं। तो referral code stand up classes use करने के बाद आप इन्हें बिल्कुल फ्री देख पाएंगे और उसके बाद जो है जब कभी भी आप प्लस कोर्सेज बाई करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो फटाफट जाइए, अपने आपको अनअकैडमी पर इनरोल करिए और अपनी तैयारी को एक नया मुकाम देना शुरू कर दीजिए। चलिए अपने क्लास की तरफ चलते हैं। हाँ जी भाई, तो अब इस प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस देखने से पहले हर बार की तरह सबसे पहले तो वीडियो को लाइक करिए, इसे अपने दोस्तों तक शेयर करिए और साथ में चैनल पर नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। फटाफट सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ऐसे ही नए नए प्रैक्टिस सेट में डेली लेकर के आता रहता है, तो चैनल सब्सक्राइब रहेगा तो वीडियो का नोटिफिकेशन बाई टाइम मिल जाया करेगा। फटाफट लाइक और सब्सक्राइब करिए दोस्तों, मैं इंतजार कर रहा हूँ, उसके बाद क्वेश्चंस देखेंगे।
फटाफट लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है साइंस का, वो कह रहा है the instrument used for measuring air pressure is called. वायु दाब मापने के लिए प्रयोग किया जाने वाला यंत्र कौन सा है? सबको पता है, फटाफट कमेंट करिए, फटाफट कमेंट करिए। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब आप सभी ने दिया है। ऑप्शन नंबर ए बोलता हूँ anemometer, option number B barometer, option number C hygrometer और ऑप्शन नंबर डी थर्मोमीटर। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं वायु दाब मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? बैरोमीटर का। किसका? बैरोमीटर का। नोट कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है intensity of any wave is proportional to which of the following. बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, घुमावदार है। किसी भी तरंग की प्रबलता उसके निम्नलिखित में से किस अनुपात, निम्नलिखित में से किसके अनुपात होती है? ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए बोलता हूं उसके एम्पलीट्यूड के जो है प्रोपोर्शनल होती है, या फिर उसके आयाम के, आयाम के वर्ग के प्रोपोर्शनल होती है, या फिर उसके आयाम के वर्गमूल के प्रोपोर्शनल होती है, या फिर उसके आयाम के घन के प्रोपोर्शनल होती है। फटाफट कमेंट करिएगा। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल कुछ लोगों ने बिल्कुल गलत जवाब दिया है, लेकिन कुछ लोगों का जवाब बिल्कुल सही है। किसी भी तरंग की प्रबलता उसके एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के क्या होती है? प्रोपोर्शनल होती है। नोट कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। तो किसी भी वेव की इंटेंसिटी उसके एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के क्या होती है? प्रोपोर्शनल होती है। नोट कर लीजिएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं दोस्तों, यदि आपसे कोई कह रहा है कि ये क्वेश्चन ये लेवल नहीं है, इस लेवल का क्वेश्चन नहीं आएगा आपके एग्जाम में, तो आप इधर उधर बिल्कुल भी दूसरों की बातों में नहीं आना है आपको, बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, ठीक है भाई। एक बात बताओ, आप सेक्शन वन का जो है पेपर दोगे, ठीक है, सेक्शन वन का आप पेपर दोगे तो आप बताओ आपको हाई स्कूल की जगह इंटर का क्वेश्चन आपको दिया जाएगा। कितना भी मतलब कंपटीशन कितना भी हो जाए, आपका सिलेबस तो नहीं चेंज कर देगा ना कोई। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन कहता है the food in onion is stored in the form of, प्याज में खाद्य पदार्थ के रूप में संचित होती है। फटाफट कमेंट करेगा, फटाफट कमेंट करेगा, प्याज में जो फूड होता है वो किस रूप में संचित होता है? ऑप्शन नंबर ए बोलता हूँ cellulose, option number B protein, option number C starch और ऑप्शन नंबर डी शुगर। तो ये जो ओनियन में जो ये फूड की बात कर रहा है, तो मेन जो आप जो हम लोग खाते हैं ओनियन को, वही ओनियन का जो हिस्सा हम लोग खाते हैं उसी की बात कर रहा है। तो वो फूड के रूप में जो है ओनियन में क्या होता है वो, ठीक है, क्या स्टोर होता है, ठीक है, किस रूप में वो फूड स्टोर होता है, क्या होता है वो? ऑप्शन नंबर ए फटाफट कमेंट करिए, cellulose, option number B protein, option number C starch या फिर ऑप्शन नंबर डी शुगर। बिल्कुल सही जवाब कुछ लोगों ने दिया है। तो मैं आपको बता दूं किस रूप में वो फूड स्टोर होता है ओनियन में, सेल्यूलोज। किस रूप में? सेल्यूलोज। अब कुछ लोग कहेंगे स्टार्च भी होता है, लेकिन स्टार्च की मात्रा बहुत ही कम होती है और स्टार्च उसके मेन जो होता है, जो खाने वाला वो होता है, ठीक है, पार्ट होता है, उसमें कम होता है, ठीक है। और सेल्यूलोज की मात्रा 44% होती है। कितनी होती है? 44%। इसलिए ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है which is the highest quality of hard coal. बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सबको पता होगा, फटाफट कमेंट करिए। कठोर कोयले का सबसे अधिक गुणवत्ता वाला कोयला कौन सा है? फटाफट कमेंट करिएगा, कठोर कोयले का सबसे अधिक गुणवत्ता वाला कोयला कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए बोलता हूँ anthracite, option number B bituminous, option number C lignite और ऑप्शन नंबर डी है पीट। फटाफट कमेंट करिए। बिल्कुल सही जवाब आप सभी ने दिया है। कठोर कोयले का सबसे अधिक गुणवत्ता वाला कोयला कौन सा है? एंथ्रासाइट। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, बेहद महत्वपूर्ण है। At low temperature lead behaves as, कह रहा है कि कम ताप मात्रा पर सीसा निम्नलिखित में से किस रूप में बर्ताव करता है। देख लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा ये क्वेश्चन, ये मैं आपको बताऊंगा भी कि इस थ्योरी का प्रतिपादन किस साल किया गया था। ठीक है, फटाफट कमेंट करेगा, ये कब डिस्कवर किया गया था। कह रहा है कि लो ताप पे, ठीक है, लो टेम्परेचर पे, ठीक है, कम ताप मात्रा पर सीसा निम्नलिखित में से किस रूप में बर्ताव करता है? सेमी कंडक्टर या फिर सुपर कंडक्टर का बर्ताव करता है या फिर इंसुलेटर या फिर कंडक्टर। फटाफट कमेंट करेगा। बिल्कुल गलत जवाब आप सभी लोग दे रहे हैं, कुछ लोगों का जवाब सही है, बाकी लोगों का जवाब बिल्कुल गलत है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कम ताप पे सीसा एक सुपर कंडक्टर का जो है बर्ताव करता है। किसका? सुपर कंडक्टर का, ठीक है, श्रेष्ठ चालक, ध्यान दीजिएगा। और लो टेम्परेचर नियर अबाउट कितना होना चाहिए? 7.2 केल्विन। कितना? 7.2 केल्विन के जो है नियर अबाउट में इस टेम्परेचर पे क्या होता है, सीसा एज ए सुपर कंडक्टर बर्ताव करता है। नोट कर लीजिएगा, बिहेव करता है। और इस थ्योरी का जो प्रतिपादन किया गया था, डिस्कवरी की गई थी, ठीक है, वो किया गया था 1913 में। ठीक है, इसका डिस्कवरी कब किया गया था? 1913 में ये पता लगाया गया था कि लो टेम्परेचर पे क्या होता है, सीसा एक सुपर कंडक्टर का जो है बर्ताव करता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बेहद महत्वपूर्ण है, ठीक है, आसान भी है। The group of solar cells join together in a definite pattern is called a. सौर सेल के जिस समूह को एक निश्चित पैटर्न में एक साथ जोड़ दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए बैटरी, सौर सेल है भाई, बैटरी कहाँ से हो जाएगा? Option number B solar heater भी नहीं होगा, option number C solar cooker भी नहीं होगा, और ऑप्शन नंबर डी है सोलर सेल पैनल। बिल्कुल सही जवाब यही होगा, बिल्कुल सही जवाब आप सभी ने दिया है, ठीक है। तो the group of solar cells join together in a definite pattern is called solar cell panel, ठीक है। सौर सेल के जिस समूह को एक निश्चित पैटर्न में एक साथ जोड़ा जाता है उसे क्या कहते हैं हम लोग? सोलर सेल पैनल। जो अपने छत पे आप लोग लगाते हैं ना, वो क्या होता है, उसको सोलर सेल पैनल ही बोलते हैं, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन के सोलर पैनल बोलते हैं, और जब कई सारे सोलर पैनल को एक साथ जोड़ दिया जाए तो वो सोलर सेल पैनल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन है chemical composition of cement is, बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सीमेंट का रासायनिक संयोजन क्या है? फटाफट कमेंट करिएगा। सीमेंट का रासायनिक संयोजन, chemical composition. Option number A सिर्फ लाइमस्टोन, चूना पत्थर या फिर मिट्टी। Option number B limestone, clay and gypsum, चूना पत्थर, मिट्टी और जिप्सम। ऑप्शन नंबर सी चूना पत्थर और जिप्सम, या फिर ऑप्शन नंबर डी मिट्टी और जिप्सम। फटाफट कमेंट करेगा। बिल्कुल सही जवाब आप सभी ने दिया है दोस्तों। तो मैं आपको बता देता हूँ, जो सीमेंट का केमिकल कंपोजिशन है, ठीक है, रासायनिक संयोजन है, उसमें तीनों ही होता है। क्या क्या? चूना पत्थर भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, सीमेंट में मिट्टी का भी इस्तेमाल होता है, क्ले का और जिप्सम का भी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। तो हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the reverse effect of X-ray emission is X. देख लीजिएगा, कह रहा है कि एक्स किरणों के उत्सर्जन का प्रतिकूल प्रभाव क्या है, फटाफट कमेंट करेगा। एक्स किरणों का उत्सर्जन का जो है, एक्स किरणों के उत्सर्जन का प्रतिकूल प्रभाव यानी रिवर्स इफेक्ट क्या होता है। ऑप्शन नंबर ए बोलता हूँ रमन इफेक्ट है, उसको रमन इफेक्ट बोलते हैं, या फिर, अ, कॉम्पटन इफेक्ट बोलते हैं, या फिर जीमन इफेक्ट बोलते हैं, या फिर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट बोलते हैं। फटाफट कमेंट करेगा। The reverse effect of X-ray emission is, X-ray किरणों का जो है उत्सर्जन प्रतिकूल प्रभाव क्या है, ठीक है, तो वो है आपका फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो रिवर्स इफेक्ट x ray, x ray किरणों के इमिशन का जो रिवर्स इफेक्ट होता है उसी को बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। क्या बोलते हैं? Photo electric effect. Option number D हमारा बिल्कुल करेक्ट है, नोट कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। तो हमारा अगला क्वेश्चन देखिएगा, बेहद महत्वपूर्ण है, काफी और काफी बार एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। Transformer is a device to convert, transformer किसे परिवर्तित करने की युक्ति है? क्या करता है? डीसी को एसी में यानी डायरेक्ट करंट को अल्टरनेटिंग करंट में बदलता है, या फिर लो वोल्टेज डीसी को हाई वोल्टेज डीसी में बदलता है, या फिर low voltage AC alternating current को हाई वोल्टेज एसी में बदलने के लिए प्रयोग किया जाता है, या फिर मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी यानी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा। फटाफट कमेंट करेगा। बिल्कुल सही जवाब आप सभी ने दिया है दोस्तों। जो ट्रांसफार्मर होता है उसका इस्तेमाल होता है अल्टरनेटिंग करंट यानी लो अल्टरनेटिंग करंट को हाई वोल्टेज में, यानी जो है लो वोल्टेज अल्टरनेटिंग करंट को हाई वोल्टेज में चेंज करने के लिए, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। हाई वोल्टेज अल्टरनेटिंग करंट में चेंज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ट्रांसफार्मर का। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है the weight of an object is maximum. बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, मैं आपको बहुत पहले पढ़ा चुका हूं और काफी और काफी बार एग्जाम में भी आ चुका है। किसी भी वस्तु का भार किस स्थिति में सबसे अधिक होगा? फटाफट कमेंट करेगा। किसी भी वस्तु का भार किस स्थिति में सबसे अधिक होगा? ऑप्शन नंबर ए बोलता हूं ऑन द इक्वेटर, भूमध्य रेखा पर। Option number B on the surface of the earth, पृथ्वी की सतह पर, या फिर option number C at the centre of the earth, पृथ्वी के केंद्र पर, या फिर option number D on the poles of the earth, पृथ्वी के ध्रुवों पर। बिल्कुल सही जवाब आप सभी ने दिया है, बिल्कुल सही जवाब दोस्तों, आप सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। किसी भी वस्तु का जो मैक्सिमम भार होगा, ठीक है, मतलब सबसे अधिक भार किसी भी वस्तु का जो होगा वो होगा पृथ्वी के ध्रुवों पर, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मैक्सिमम वेट होगा वो पृथ्वी के पोल्स पे होगा, पृथ्वी के ध्रुवों पर होगा, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। और इसका रीजन आप कमेंट करके बताएंगे ऐसा क्यों। और एक चीज़ दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं, कई टीचर ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि आपके डीवी के साइंस में, डीवी मैं बात कर रहा हूं, अभी जो सेक्शन वन वाला होगा, जीडी वालों के लिए भी सेक्शन वन देना ही पड़ेगा, तो उसमें कह रहे हैं कई लोग जो है सबसे ज़्यादा न्यूमेरिकल पूछे जाएंगे। एक बात बताओ, आपको पैंतालीस मिनट का समय दिया जाएगा, पैंतालीस मिनट में साठ क्वेश्चन करना है, तो अब आप मैथ पैंतालीस मिनट में करोगे बीस, या फिर साइंस के जो है तुम न्यूमेरिकल करोगे भाई, या फिर जीके करोगे, या फिर इंग्लिश करोगे, आप बताओ, या फिर रीजनिंग करोगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, सिर्फ आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ, साइंस में कम से कम बस एक से दो न्यूमेरिकल क्वेश्चन होंगे, एक से दो से अधिक बिल्कुल भी नहीं होंगे, ठीक है। साइंस में बस एक से दो न्यूमेरिकल क्वेश्चन होंगे। और सबसे मेन क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ किस चैप्टर से होगा, तो इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से जो है एक क्वेश्चन होगा, ठीक है, एक क्वेश्चन सिर्फ होगा। जो वोल्टेज वाला आता है ना कि इतने बल्ब, इतने वोल्ट का आप बल्ब यूज कर रहे हैं तो वो उसका बिजली का कॉस्ट कितना आएगा, ऐसे करके मैंने क्वेश्चन कराया है। बिल्कुल वैसा ही एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपको जो है मिलेगा साइंस में, ठीक है। बाकी एक से दो क्वेश्चन ऐसे ही मिलेंगे न्यूमेरिकल में, इसके अलावा कुछ नहीं होगा, किसी पर भी आप विश्वास मत करिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। तो अब जो हमारा ये क्वेश्चन है, हमारे इस क्लास का अंतिम क्वेश्चन है, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं रख पाया हूँ क्योंकि थोड़ा आज बिजी था, ठीक है। बाकी जितना भी क्वेश्चन मैंने रखा था सब बढ़िया लेवल के क्वेश्चन थे, आप भी कमेंट करके बता सकते हैं क्वेश्चन कैसे थे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको भी पता है, क्लास का रूल है, प्रैक्टिस सेट का रूल है कि जो लास्ट क्वेश्चन होता है वो आप सभी को कमेंट करना होता है, ठीक है। उसका आंसर इसी एक क्वेश्चन से मैं आपके इस पूरे क्लास का परफॉर्मेंस जान लेता हूं। तो प्लीज़ आप सभी लोग इस, इस क्वेश्चन का आंसर तो कमेंट जरूर करिएगा जितने भी लोग देख रहे हैं, और साथ में ये भी जरूर बताइएगा कि आप ग्यारह क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन बिल्कुल सही कर पाए हैं, उस हिसाब से क्वेश्चन का लेवल मैं अप या डाउन कर सकूंगा। क्वेश्चन बोलता हूँ, फटाफट क्वेश्चन देखिएगा। The Beaufort scale is use to measure, Beaufort scale क्या मापने के इस, के लिए इस्तेमाल किया जाता है, फटाफट कमेंट करेगा, सबको पता होगा। ब्यूफोर्ट स्केल जो है क्या मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए बोलता हूँ एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडलीय दाब। ऑप्शन नंबर बी बोलता हूँ attitude of mountains, sorry altitude of mountains, पर्वतों की ऊंचाई। ऑप्शन नंबर सी बोलता हूँ विंड वेलोसिटी, हवा की गति। और ऑप्शन नंबर डी बोलता हूँ इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक, भूकंप की तीव्रता। फटाफट कमेंट करिएगा, बिल्कुल सही जवाब काफी लोगों ने दिया है। वैसे तो मैं आपको आंसर नहीं बताऊंगा, आप सभी लोग को कमेंट करके बताना है। बाकी तो आज के क्लास में बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं फिर एक नए प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए धन्यवाद।